दोस्तों अगर आप एक एयरटेल का सिम कार्ड यूज करते हैं तो आज का ये वीडियो पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको एक बार लाइव प्रूफ स्पीड टेस्ट करके दिखाता हूं। तो यहाँ पर मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूं। एंड दोस्तों यहाँ पर मैं एक बार टाइप कर लेता हूँ फास्ट डॉट कॉम। सो आप यहाँ पर देख लीजिए जो मेरी डाउनलोड स्पीड आ रही है, आप यहाँ पर देख सकते हैं 55 M B P S, forty four, forty two, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि 40 एम बी पी एस तक की स्पीड आ रही है। दोस्तों एक बार मैं फिर से रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, तो मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ एंड यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं 42, यहाँ पर आप देख सकते हैं मतलब लगभग 40 एम बी पी एस के आसपास स्पीड आ रही है। तो अगर आपके भी सिम कार्ड में कुछ इसी प्रकार का इंटरनेट स्पीड को इंक्रीज करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, वीडियो को जरा सा भी स्किप मत करिएगा। और दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए उसके लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स में चले जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद उसके बाद से आपको SIM card and mobile network का एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। Then उसके बाद से आपको अपना सिम कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। सिम कार्ड सिलेक्ट करने के बाद आप वहाँ पर देखेंगे जो भी आपका एक्सेस पॉइंट नेम होगा वहाँ पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने जो भी एपीएन सेट किया होगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो आपको प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है एक न्यू एपीएन को क्रिएट करने के लिए। मैंने ऑलरेडी एपीएन को क्रिएट करके रखा हुआ है, तो चलिए मैं यहाँ पर आपको डिटेल्स बता देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म भरने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। तो जो आपको नेम वाला ऑप्शन मिलता है यहाँ पर आपको लिखना है Airtel space Knox dot two zero double two, same to same आपको टाइप करना है। Then आपको एपीएन का जो ऑप्शन मिलता है यहाँ पर आपको लिखना है APN dot Knox at the rate Airtel. उसके बाद से और नीचे आएंगे, प्रॉक्सी को not set, port में आपको टाइप करना है 8080। जो यूजर नेम का ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर आपको लिखना है at the rate Airtel India. उसके बाद से पासवर्ड को not set, server में आपको टाइप करना है W W W dot Airtel dot in. M M S C को not set छोड़ देना है, एम एम एस प्रॉक्सी को भी not set, M M S port को भी not set. M C C and M N C आपके फ़ोन में ऑलरेडी सेट होगा तो वही रहने दे। ऑथेंटिकेशन टाइप में यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है पी ए पी और सी एच ए पी। उसके बाद से जो ए पी एन टाइप का ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर आपको लिखना है डिफ़ॉल्ट, उसके बाद से कॉमा लगाना है, लिखना है S U P L, then आपको कॉमा लगा के लिखना है एक्स सी ए पी। उसके बाद से नीचे आएंगे, ए पी एन प्रोटोकॉल को I P V four slash I P V six में सेलेक्ट करना है। ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल को भी आपको I P V four slash I P V six में सेलेक्ट करना है। Then उसके बाद से आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट बियरर का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपका यहाँ पे not specified है तो उसको हटाकर L T H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A. और नीचे आएंगे तो जी एस एम यहाँ पर आपको T D S C D M A I वालन का बियरर सेलेक्ट करना है। उसके बाद से बैक आएंगे, एम एन ओ टाइप को नॉन पर सेलेक्ट करेंगे, इन दिस इस ए पी एन को सेव कर लेंगे। ए पी एन सेव करने के बाद आपको एक बार फ़ोन को ज़रूर से ज़रूर रिस्टार्ट कर लेना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको भी काफ़ी अच्छा खासा इंटरनेट स्पीड देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।